A parachutist after bailing out falls 50 meter without friction. When parachute open, it deaccelerate at 2 meter per second square. जैसे कि कोई भी parachutist है वो मतलब वो गिरना स्टार्ट होता है, लेकिन 50 मीटर कवर करने के बाद जाके उसका parachute जो है ओपन होता है। Then उसका एक्सेलरेशन उस टाइम पे 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर जाता है। He reaches the ground with speed 3 metre per second. At what height did he bail out. जैसे मान लो यहाँ से यहाँ से वो गिरना स्टार्ट हुआ और इसने यहाँ तक कवर कर ली डिस्टेंस 50 मीटर में डिस्टेंस कुछ कवर कर ली। Then यहाँ पे जाकर जो है उसका parachute जो है वो ओपन हो जाता है, ठीक। तो यहाँ पे जब वो ओपन हुआ इसका parachute तो एक्सेलरेशन हुआ 2 मीटर पर सेकेंड नेगेटिव में, क्योंकि वो डीएक्सेलरेट कर रहा है और बोल रहा है कि वो रीच कर रहा है ग्राउंड पे विद द स्पीड ऑफ, और यहाँ पे जब वो पहुँचा, क्योंकि इनिशियल वेलोसिटी से तो नहीं पहुँचेगा, वो पहुँचेगा फाइनल वेलोसिटी से, तो 3 मीटर पर सेकेंड की उससे वो यहाँ पे आकर वो नीचे पहुँच गया। हमें बोला at what height did he bail out, हमें यहाँ पे हाइट निकालनी है, हाइट हमें इसकी नहीं निकालनी, at what height did he bails out, जहाँ से वो गिरना स्टार्ट हुआ है वहाँ से लेकर यहाँ तक की हमें हाइट निकालनी है। अब देखो क्वेश्चन में क्या चीज़ है, आपके पास एक हाइट है ये वाली, हमें निकालनी है ये वाली हाइट, then हम दोनों को प्लस करेंगे, वो हमारी फाइनल हाइट होगी। जैसे ऑप्शन में अगर आपको दिया हो इतनी जो भी हाइट हमारी निकलेगी और वो ऑप्शन में आपको गिवन हो तो उसको टिक मत करना, दोनों करनी है, क्योंकि did he bells out, जब वो गिरना स्टार्ट हुआ उसके बाद उसने कितने डिस्टेंस कवर की है। अब ऑब्वियस सी बात है यहाँ से उसका फ्री फॉल नहीं हुआ है, क्वेश्चन में कहीं मेंशन नहीं कि फ्री फॉल हो रहा है, इसका मतलब वो किसी वेलोसिटी के साथ तो आया होगा तभी तो जाके वो नीचे आया है। सबसे पहले हम यहाँ पे उसकी वेलोसिटी निकालते हैं। So V square equal plus two A S, ये तो है नहीं क्योंकि यहाँ पे वो गिरना स्टार्ट हुआ है। So U square plus two A, A रखेंगे 9.8 और ये 50, क्योंकि ये नीचे आ रहा है तो इसलिए नेगेटिव की उसमें, क्योंकि एक्सेलरेशन हमें नेगेटिव रखना होता है। You square equal पहुंच गया 9.8 इंटू फिफ्टी, नौ सौ अस्सी मीटर। सो you square की वैल्यू जो निकली है हमारी वो 980 मीटर निकली है। इसी स्पीड से वो मीटर पर सेकंड निकली है, इसी स्पीड से वो नीचे आ रहा है। अब हमारे पास क्या है, हमारे पास है कि हमें ये वाली हाइट निकालनी है। ये वाली हाइट हम निकाल सकते हैं, यू है हमारे पास, वी है, एक्सेलरेशन है। सो अगेन यही फॉर्मूला लगाएंगे हम। ये है 3 का स्क्वायर और you square है 980 माइनस टू ए माइनस एस कितना है हमारे पास, एस हमें निकालना है।
जब वो डी एसलरेट होना स्टार्ट हुआ है तो उसको हम प्लस रखेंगे, इसको नेगेटिव करेंगे, ये इधर जाएगा two A S nine eighty minus nine, इसको हम धर ले गए, इसको धर लेके चले गए। So S equal to ninety upon में फोर, इसकी जो वैल्यू निकलेगी वो निकलेगी टू फोर्टी थ्री मीटर। ये हमारी डिस्टेंस जो निकली है। लेकिन अब हमें क्या करना है, प्लस करनी पड़ेगी दोनों वैल्यू। सो टू नाइन्टी थ्री की जो डिस्टेंस है उसने कवर की है आफ्टर बेल आउट के बाद।